हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICAR के इस नए नोटिस के बारे में जो कि 26 जुलाई 2022 को रिलीज़ किया गया। लास्ट वीडियो में जो हमने एलिजिबिलिटी डिस्कस करी थी ICAR एक्रेडिटेशन की, ICAR JRF और SRF examination के लिए, उसमें थोड़ा सा पार्शियली मॉडिफाई किया गया है। किन के लिए? ऐसे स्टूडेंट्स जिनका एडमिशन ICAR के थ्रू हुआ हो या फिर स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम के द्वारा हुआ हो, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। सबसे पहले अगर आपके एडमिशन के टाइम पे या फिर जब आप ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो उस टाइम पे अगर आपके कॉलेज या कोर्स में ICAR का एक्रेडिटेशन था तो आप 2022 के JRF SRF examination के लिए एलिजिबल हैं, आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, अगर आप किसी प्राइवेट एग्रीकल्चर कॉलेज के स्टूडेंट हैं तो एडमिशन के टाइम पे अगर वहाँ पे भी ICAR का एक्रेडिटेशन था, भले ही आज वहाँ पे ICAR का एक्रेडिटेशन ना हो, फिर भी आप इस केस में एलिजिबल हैं। ये अभी बताया जा रहा है कि केवल इस सेशन में 2022-23 के सेशन में ये आपके लिए थोड़ा पार्शियल मॉडिफिकेशन किया गया है। अगले साल क्या होता है वो किसी को भी नहीं पता है, तो इस साल जो भी आपको ये बेनिफिट मिल रहा है इसका आप फ़ायदा उठाएँ। इसके बाद नेक्स्ट बात आती है कि फर्स्ट बैच स्टूडेंट्स के लिए क्या नया है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने लास्ट वीडियो में कमेंट किया था कि एक मेल आईडी लास्ट ईयर दी गई थी, तो इस साल भी आपको एक मेल आईडी दी गई है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। वेबसाइट पे आपको आपके रजिस्ट्रार से रिक्वेस्ट करना है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं फर्स्ट बैच के, उन सभी की डिटेल्स वो मेल करें ICAR के इस ईमेल आईडी। इंडिया में 63 स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ हैं, 4 डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटीज़ हैं, 4 central universities with agriculture faculty और 3 सेंट्रल एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो इन सभी के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं क्योंकि इन सभी यूनिवर्सिटीज़ में कभी ना कभी आपके एडमिशन के टाइम पे एक्रेडिटेशन रहा है, तो आपको कोई भी चिंता नहीं करनी है। आप सभी इस एग्जामिनेशन के थ्रू एलिजिबल हैं, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। टेंशन किसको लेना है? उन स्टूडेंट्स को जिनके कॉलेज में, कोर्स में, यूनिवर्सिटी में कभी ICAR का एक्रेडिटेशन रहा ही नहीं, वो बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है। कोई भी उनको रियायत, मॉडिफिकेशन, पार्शियल मॉडिफिकेशन से कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है। ये नोटिस केवल उन स्टूडेंट्स का था जिनके कॉलेज में कभी ना कभी ICAR का एक्रेडिटेशन था। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर करें जिससे उनके मन में भी कोई कन्फ्यूज़न ना रहे ICAR 2022 eligibility को लेकर। मिलता हूँ दोस्तों किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें krishi kranti यूट्यूब चैनल। सचित आनंद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।